Hello traders, welcome to cpr trading YouTube channel. हम लोग अभी देखते हैं कि आज मार्केट में एक साइड मूव क्यों आया। bank nifty और nifty का आज हम लोग अगर बात करें तो मार्केट में साइड मूव क्यों आया। तो पहले अगर मैं nifty का बात करूं तो आप देखो कि कल मार्केट में क्या हुआ था। कल आप देखोगे तो मार्केट में क्या हुआ कि एक रेंज बना, ठीक है, एक चैनल टाइप भी बना था मार्केट में। आप ध्यान से देखो, देखो इस चैनल में मार्केट बहुत देर मूव किया, ठीक है, इस चैनल में मार्केट ने बहुत देर मूव किया। उसके बाद मार्केट ने क्या किया कि ब्रेकआउट किया यहाँ पे। उसके बाद मार्केट में एक अच्छा खासा हमें फॉल दिखा, जो कि लास्ट लास्ट में अप्रोक्स 700-800 पॉइंट का हमें मार्केट में bank nifty में फॉल दिखा, ठीक है, ये तो हो गया। अब देखो कि आज के दिन मार्केट में मूव क्यों नहीं आया। तो आप जानो कि मार्केट कभी भी मार्केट कभी भी ऐसे ऐसे ज़्यादा दिन नहीं चलता है या फिर डाउनफॉल में ज़्यादा दिन नहीं चलता है, ठीक है। मार्केट को पहले एक जोन में कंसोलिडेट करना पड़ेगा, उसके बाद अप या डाउन का ब्रेकआउट करके मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है, फिर ऊपर थोड़ा सा जोन में फंसेगा, फिर वहाँ से मार्केट डाउनफॉल में आएगा। यही तीन मूव अप्रॉक्स मार्केट में होता है, ठीक है। पहला एक कंसोलिडेशन, दूसरा अप ट्रेंड, तीसरा ऊपर कंसोलिडेशन, चौथा डाउन ट्रेंड, ठीक है। तीन चार मूव यही होता है। तो इसलिए क्या हुआ, कल एक इतना बड़ा मूव आया मार्केट में, इसलिए आज के दिन मार्केट एक रेंज में रह गया, जो कि रेंज क्या था, रेंज क्या था। तो अपन क्या करते हैं, जो मैं बताया था कि 9:15 से लेकर 10:15 तक day low day high mark करते हैं, ठीक है। तो देखिए 10:15 कैंडल कौन सा है, देखिए 10:15 कैंडल ये है, तो वहाँ, वहाँ से पहले लो कौन सा है, लो यहाँ पे आया है, आप देख रहे हो इस रेड कैंडल का। तो क्या हुआ, हाई और डे लो मार्क हो गया और हमें इस रेंज को एक्सटेंड कर देना है। जैसे हमने इस रेंज को बढ़ा दिया, अब देखो हमें क्या दिख रहा है। अब इसका लॉजिक क्या है, इसका लॉजिक है कि मार्केट अगर डे हाई पे जाता है तो हमें शॉर्ट करना है, मार्केट अगर डे लो पे आता है तो हमें बाई करना है, ठीक है। यही लॉजिक आता है जो छोटा मोटा हमें स्कैल्पिंग का ट्रेड देता है, जो कि इधर से एक अप मूव आया, इधर से एक अप मूव गया, इधर से डाउनफॉल आया, ठीक है। ये सब हमें छोटा मोटा ट्रेड मिलता है। ये मैं bank nifty की बात कर रहा हूँ। अब चलिए nifty का देखते हैं।
अगर मैं nifty पे आऊँ तो nifty में भी सेम चीज़ हुआ, ठीक है, nifty में भी सेम चीज़ हुआ है। और वो क्या हुआ वो देखो आप कि nifty में भी क्या हुआ, लास्ट लास्ट में कल मार्केट एक रेंज में था, ठीक है, यहाँ पे भी मार्केट एक रेंज में था, रेंज ब्रेक होता है, ठीक है, मार्केट का एक रेंज था ये, मार्केट रेंज भी ब्रेक करता है, उसके बाद मार्केट cpr भी ब्रेकआउट देता है, और cpr ब्रेकआउट देने के बाद बैंक, bank nifty तो फॉल किया ही, साथ में nifty अगर आप देखो तो इस रेंज का ब्रेक करने के बाद अप्रोक्स तीन सौ साढ़े तीन सौ पॉइंट यहाँ से फॉल किया, ठीक है, यहाँ से आप देखो तीन सौ साढ़े तीन सौ पॉइंट फॉल किया। जब इतना बड़ा फॉल हुआ तो सिंपल सा बात है कि मार्केट एक साइड में मूव दे दे सकता है अगले दिन, जो कि आज हुआ, ठीक है। डिसेंडिंग cpr था, ठीक है, आप लॉजिक समझो कि ट्रेंड रिवर्सल कैसे होता है। डिसेंडिंग cpr था, ठीक है, तो मार्केट को क्या होना चाहिए, कैंडल को cpr से नीचे खोलना चाहिए और, और दिन भर cpr के नीचे रहना चाहिए। लेकिन हुआ क्या, आज क्या हुआ, अब लॉजिक समझो, इसलिए आप कल भी ट्रेड कर सकते हो अच्छा लॉजिक के लिए, ठीक है। मार्केट क्या हुआ कि पहला कैंडल cpr को ब्रेक कर दिया, पहला कैंडल cpr को ब्रेक करता है और उसके बाद पूरे दिन मार्केट cpr के ऊपर सस्टेन कर जाता है, ठीक है। और जब मार्केट डिसेंडिंग cpr में cpr के ऊपर सस्टेन कर जाए पूरे दिन, तो आप समझ लो कि ट्रेंड रिवर्सल हो सकता है अगले दिन, ठीक है। तो मे बी कल मार्केट nifty ऊपर मूव दे सकता है हमें, वो मैं अगले वीडियो में बनाता हूँ जिसमें मैं पूरा आपको दिखाऊंगा कि कल कैसे मूव कर सकता है और हमें कहाँ कहाँ बाई करना है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया हो कि nifty और bank nifty ने साइड मूव आज क्यों दिया, ठीक है, और हमें कहाँ कहाँ ट्रेड लेना था, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दें।